हेलो बच्चों, कैसे हो? बहुत स्वागत है आपका इस चैनल Daring Do स्कॉलर्स पर। आज हम पढ़ेंगे topic magnetic dipole moment of a revolving electron. इसका ये अर्थ हुआ, जब भी कोई इलेक्ट्रॉन सर्कुलर पाथ में घूमता है तो Magnetic dipole moment बनता है, और इसी चीज को हम पढ़ेंगे। Magnetic dipole moment का फॉर्मूला निकालेंगे और उसकी डायरेक्शन का पता करेंगे, क्योंकि Magnetic dipole moment एक वेक्टर क्वांटिटी है, उसमें मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होती है। तो सबसे पहले हम इलेक्ट्रॉन को एक सर्कुलर पाथ पे घुमा लेते हैं। लो साहब, हमने इलेक्ट्रॉन को एक सर्कुलर पाथ पे ऐसे करके घुमा लिया। ये इस सर्कुलर पाथ का सेंटर है ओ। मान लो इलेक्ट्रॉन है यहाँ, और जब ये घूम रहा है, घूम तो रहा है लेकिन किस डायरेक्शन में? एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहा है। एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन घूम रहा है। इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी वेक्टर होगा ये, tangential vector is the velocity vector. चलो पहले तो ये देखो, r is the radius of this circular path. लिख लेते हैं हम, r is radius, यहां ये इलेक्ट्रॉन है, v is velocity of rotation, velocity of rotation. और कैपिटल टी क्या है? कैपिटल टी है टाइम पीरियड। टाइम पीरियड क्या होता है बच्चों? टाइम पीरियड मीन्स अगर मान लो इलेक्ट्रॉन यहां से शुरू हुआ, जब वो घूम के यहां पहुंचा तो कितना समय लगा, वो कहलाता है time period. T is time period, means time taken to complete one revolution. अब जब इलेक्ट्रॉन घूम रहा है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, इलेक्ट्रॉन में मोशन हो रहा है, तो करंट प्रोड्यूस होगा। क्या प्रोड्यूस होगा? Current. I, I is the current produced. और करंट क्या होता है? Q by T. अब ये Q by T का अर्थ ये हुआ कि किसी पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन से टाइम पीरियड टी में कितना चार्ज पास हो रहा है। कितना चार्ज पास हो रहा है? Q चार्ज पास हो रहा है। फिर से सुनो, एक पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन से टाइम पीरियड टी में Q चार्ज पास होता है तो करंट कितना बना? Q by T. अब आप ये देखो, यहां हम ये छोटा सा क्रॉस सेक्शन ले लेते हैं, तो टाइम पीरियड कैपिटल टी में कितना चार्ज पास हुआ इस क्रॉस सेक्शन से? एक इलेक्ट्रॉन के बराबर चार्ज पास हुआ, क्योंकि इलेक्ट्रॉन एक बार ही पास होगा टाइम पीरियड टी में। हम्म, तो करंट कितना हुआ, यहां लिख लेते हैं नीचे, I is equal to minus E by T. E is charge on electron. Minus sign क्या शो कर रहा है? माइनस साइन ये शो कर रहा है कि जो करंट की डायरेक्शन है वो इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी के अपोजिट है। इलेक्ट्रॉन तो भाई एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहा है, तो करंट जो प्रोड्यूस होगा वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा। ये होगी करंट की डायरेक्शन। ये बात आप लिख लो, इंपॉर्टेंट है कि direction of current, direction of current is opposite to the direction of velocity of electron. और करंट का मैग्नीट्यूड क्या होगा भाई? करंट का मैग्नीट्यूड ये हो जाएगा, ये तो आपको भी पता है, magnitude of I is E by T. तो बच्चों आ गई यहां तक की बात समझ में? इसे रब कर देते हैं बच्चों। अब हम बात करेंगे वेलोसिटी की। निकालना हमें क्या है फाइनली? Magnetic dipole moment का फॉर्मूला। अब आप ये देखो वेलोसिटी क्या होती है। वेलोसिटी ये जो v है, it is distance upon time. अब ये डिस्टेंस कितना है, टाइम पीरियड टी में कितना डिस्टेंस कवर किया, d is 2 pi r, ठीक, ये सरकमफ्रेंस के बराबर डिस्टेंस कवर किया, तो वेलोसिटी v हो जाएगी 2 पाई आर बाय टी। अब यहां से टाइम पीरियड कितना निकल के आएगा, t is 2 pi r upon v। Time period निकल आएगा इस फॉर्मूले से।
अगर फ्रीक्वेंसी की बात करें, frequency, frequency F it is equal to one by T, तो ये हो जाएगा velocity upon two pi R. अगर हम बात करें एंगुलर वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन की, किसकी? ओमेगा की, एंगुलर वेलोसिटी, इलेक्ट्रॉन की एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा होता है two pi upon T, which is equal to two pi upon T क्या है? Two pi R Y upon V, two pi R upon V. तो टू पाई से टू पाई कैंसिल हो जाएगा और आपका ओमेगा आ जाएगा, ओमेगा आएगा V by R. Your omega is V by R. यानी अगर इलेक्ट्रॉन सर्कुलर पाथ पे घूम रहा है वेलोसिटी v से और radius of the path is r, then angular velocity is v by r. सही है, ये अब इतना नोट डाउन कर लो। तो बच्चों अब हम करंट का फॉर्मूला निकालेंगे। करंट है E बाई टी, मैग्नीट्यूड की बात करेंगे। Current I is E upon T. देखो यहां से हम यहां आ गए, आप तो अपनी नोटबुक में इसके बाद ही लिखना इस चीज को। What is E? E is charge on electron, तो भाई ई तो ई ही रहेगा। और टी क्या है? Two pi R upon V, two pi R upon V, सही है। ये I current यहां लिख लेते हैं। अब ये आई क्या हो जाएगा, वी ऊपर चला गया, E V upon two pi R. देखो कोई परेशानी नहीं। अब आई को हम ये भी लिख सकते हैं, we by are क्या होगा, ओमेगा, तो ये हो जाएगा आपका E omega upon two pi. तो ये जो दो फॉर्मूले हैं करंट के, ये अब हमारे पास निकल के आ गए। मु-, हमें पता है वेलोसिटी इलेक्ट्रॉन की और radius of circular path, charge भी पता है, तो हम आराम से करंट निकाल सकते हैं। अगर क्वेश्चन में एंगुलर वेलोसिटी दे दी तो डायरेक्टली एंगुलर वेलोसिटी की वैल्यू रख के हम आराम से करंट की वैल्यू निकाल सकते हैं।
अब एक जो गौर करने लायक बात है, जब करंट आई क्लॉकवाइज घूम रहा है तो इसका अर्थ है कि एक सर्कुलर कॉइल है आर रेडियस की, जिसमें कि करंट आई घूम रहा है इस तरीके से। और जब एक सर्कुलर कॉइल में आई करंट घूमता है तो Magnetic dipole moment बनता है। ये हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था, तो पिछले लेक्चर का वीडियो जरूर देख लेना। सही है बच्चों? तो वो Magnetic dipole moment क्या होगा? M, this is equal to I into A. A क्या है? एरिया इस कॉइल का, और आई करंट फ्लो कर रहा है, वेक्टर क्वांटिटी होती है ये। अब हम इसे रब कर देते हैं बच्चों, ये इंपॉर्टेंट लाइन है, मैं लिख देता हूं। करंट मूविंग इन अ या current flowing in a circular path, current flowing in a circular path will behave as if current is flowing in a circular coil of radius R. ये इंपॉर्टेंट लाइन है और इसीलिए Magnetic dipole बना है M is equal to I into A. इसे यहां से मिटा के यहां लिखते हैं कि Magnetic dipole बना है आपका I into A. तो ये नंबर ऑफ साइकिल्स है 1, तो इसलिए Magnetic dipole है I into A. तो for N cycles magnetic dipole moment क्या हो जाएगा? एन आई इंटू ए। आ, ये लिख देते हैं, एम क्या है? M is magnetic dipole moment और एन क्या है? Number of cycles, number of cycles. हम बात करेंगे सिर्फ एक साइकिल की, इसे रब कर देते हैं, नोट करते रहना बच्चों। तो Magnetic dipole moment क्या है? आई इंटू ए। करंट है E V upon two pi R, यहां रख दो E V upon two pi R. और एरिया क्या होगा कॉइल का? Pi R square, pi R square. तो पाई से पाई कैंसिल, आर से ये स्क्वायर कैंसिल, ये हो जाएगा one by two E V R. तो ये आ गया आपका Magnetic dipole moment का मैग्नीट्यूड। क्या आ गया बच्चों? Magnitude of magnetic dipole moment. Current, magnetic dipole moment की डायरेक्शन कैसे निकालेंगे वो तो आपको याद है। फिंगर को कर्ल करेंगे करंट की डायरेक्शन में और थंब, थंब जो देगा वो डायरेक्शन देगा Magnetic dipole moment की। पिछले लेक्चर की बात बता रहा हूं। अब जैसे इसमें करंट फ्लो कर रहा है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो फिंगर को ऐसे कर्ल करेंगे। कैसे करेंगे? ऐसे, और थंब बोर्ड के अंदर। फिंगर को ऐसे कर्ल किया करंट की डायरेक्शन में, थंब बोर्ड के अंदर। तो Magnetic dipole moment की क्या डायरेक्शन होगी? Perpendicular to the board inside या इनवर्ड। अगर करंट बनता एंटी क्लॉकवाइज, ध्यान से सुनना बच्चों, ऐसे देखो, अगर इलेक्ट्रॉन फ्लो करता क्लॉकवाइज, अगर दूसरी सिचुएशन बता रहा हूं मैं, अगर इलेक्ट्रॉन करता फ्लो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तो करंट बहता एंटी क्लॉकवाइज, और जब करंट एंटी क्लॉकवाइज बहता तो Magnetic dipole moment की डायरेक्शन क्या होती? हम फिंगर को कर्ल करते ऐसे एंटी क्लॉकवाइज, और थंब Magnetic dipole moment की डायरेक्शन देता, यानी Magnetic dipole moment होता वर्टिकली आउटवर्ड। सही है? तो ये तो डायरेक्शन का एक तरीका है। हाँ, जो हाथ होगा वो हमारा राइट हैंड होगा, इस बात का ध्यान रखना बच्चों, राइट हैंड। तो ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला निकल के आया है, इसे आप नोट डाउन कर लो। अब हम एक काम करते हैं, हम एम की इस इक्वेशन को, what is this magnetic dipole moment, इसको हम मास ऑफ इलेक्ट्रॉन से मल्टीप्लाई कर देते हैं और मास ऑफ इलेक्ट्रॉन से डिवाइड कर देते हैं। तो एम ई क्या है? मास ऑफ इलेक्ट्रॉन।
और ये होता है 9.1 point one into ten to the power minus thirty one K G, ठीक है। So M equal to one by two, one हटाओ, E M E V R upon M E. M E is mass of electron, सही है। अब इसे रब कर देते हैं। अब ये क्या है, M E V R, this is angular momentum, L is M E V R, where L is angular momentum of electron in circular motion. ये जरूर लिख दो, इन सर्कुलर मोशन। तो इसकी जगह हम रख देंगे L. We have M equal to E L by two M E. आ गई ये बात आपको समझ में? अब हम वापस यहां आ जाते हैं। अब आप यहां से इधर देखो और यहां से इधर नोट करना शुरू करो। एल हम नीचे ले आए एम के, तो M by L is E by two M E, E by two M E. ये एक कांस्टेंट टर्म है। E is charge on electron, charge की क्या वैल्यू होती है? 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Hmm, charge की यही तो वैल्यू होती है। तो हम लिख लेते हैं M by L is 1.6 into ten to the power minus nineteen upon two into mass है 9.1, 9.1 into ten to the power minus thirty one. Charge तो हो गया कूलम में, मास हो गया केजी में। अब इसको कैलकुलेट करो तो एक ये स्टैंडर्ड वैल्यू है M by L is 8.8 into ten to the power ten to the power ten coulomb per KG, coulomb per KG.
ये कांस्टेंट है, यहाँ लिख लो, और उसकी वैल्यू निकल के आती है इस कांस्टेंट की 8.8 point eight into ten to the power ten coulomb per KG. देखो बच्चों, ये यहाँ तक आपको समझ में आ गया। अब इस m बाय एल का एक स्पेसिफिक नाम है, m by L is called gyromagnetic constant, gyromagnetic constant. सही है, क्लियर हो गई ये बात बिल्कुल फर्स्ट क्लास। तो एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है what is gyromagnetic constant, या जायरोमैग्नेटिक कांस्टेंट का फॉर्मूला ड्राइव करने को आ जाता है, उसकी वैल्यू होती है ये। ये बातें आपको ध्यान रखनी है। और ये आपका फॉर्मूला लेकिन निकल के आया था Magnetic dipole moment का, ये वाला फॉर्मूला भी निकल के आया था। अगर आपको मास पता है, एंगुलर मोमेंटम पता है, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन तो पता ही रहता है, या फिर सिंपल टर्म में न्यूमेरिकल में दे रखा होता है वेलोसिटी इलेक्ट्रॉन की, वेलोसिटी ऑफ रोटेशन और radius of the circular path, तो Magnetic dipole moment का ये फॉर्मूला आप यूज कर सकते हैं। इसे नोट डाउन कर लो बच्चों, ये इंपॉर्टेंट है। बच्चों करंट का ये वाला फॉर्मूला भी ध्यान में रखना, क्योंकि इस फॉर्मूले से भी डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है, डायरेक्टली आप उसे सॉल्व कर सकते हो। तो इस वक्त मैं आपको एक numerical कराने जा रहा हूं और फास्ट फॉरवर्ड टेक्निक से मैं बोर्ड रब करता हूं और numerical बोर्ड पे लिखूंगा, ठीक है बच्चों। ये मैंने एक numerical लिख दिया है। Figure shows an electron moving in clockwise direction in a circular path of radius 0.1 meter with a velocity of 0.5 into ten to the power 7 meter per second. तो इस सर्कुलर पाथ पे इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव कर रहा है, इसकी रेडियस दे रखी है और वेलोसिटी दे रखी है। Determine the time period, time period निकालना है। Current flowing through the circular path निकल जाएगा।
Magnitude of magnetic dipole moment ये भी निकालना है, direction of magnetic dipole moment, तो ये चार चीजें हमसे पूछी गई हैं। तो इस क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ के स्क्रीन पॉज करो, पहले क्वेश्चन ध्यान से पढ़ो और इसे खुद सॉल्व करो फॉर्मूले लगा लगा के। कंसेप्ट तो आपको पता लग गया है डेरिवेशन से, ठीक है, इसे खुद करो, फिर मैं करवाता हूं। तो बच्चों करा आपने सॉल्व, चलो मैं सॉल्व करता हूं, आप चेक करना आंसर। सॉल्यूशन हमें दे रखा है radius 0.1 metre, velocity 0.5 into ten to the power seven metre per second. अब भाई टाइम पीरियड निकालना है। टाइम पीरियड मीन्स कि कितने समय में इलेक्ट्रॉन एक सर्कुलर पाथ कवर करता है, सिर्फ एक पाथ। तो टी क्या होता है, 2 pi R upon V. This is 2 into three point one four into R is 0.1 upon velocity 0.5 into ten to the power seven. अब आप इसे सॉल्व करो फटाफट, और जब आप इसे सॉल्व करोगे, करो बच्चों सॉल्व, इसका आंसर आएगा 0.125 into ten to the power minus six, और टाइम की यूनिट क्या होगी, सेकेंड्स। सही है, तो टाइम पीरियड तो निकल गया। अब हम निकालेंगे सेकंड पार्ट क्या है, current flowing through the circular path, यानी आई। आई क्या होता है, Q by T, Q by T. Q है यहाँ चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन, टी है टाइम पीरियड, तो आई हो जाएगा आपका 1.6 point six into ten to the power minus nineteen, ये तो चार्ज हो गया। टाइम पीरियड होगा 0.125 into ten to the power minus sixteen. तो करंट की वैल्यू कितनी आएगी देखो सॉल्व करके इसको, ये तो टेन की पावर माइनस सिक्स है, माइनस सिक्सटीन नहीं है बच्चों, माइनस सिक्स, तो टेन की पावर तो थर्टीन हो जाएगा, माइनस थर्टीन। हम्म, और इसको अगर हम डिवाइड करेंगे twelve point seven three, twelve point seven three into ten to the power minus thirteen, और यूनिट क्या होगी, एम्पियर। सही है बच्चों, आ गया समझ में कि करंट कैसे निकलता है, इतना करंट फ्लो कर रहा है सर्कुलर पाथ पर।
अब आप थर्ड पार्ट देखो, magnitude of magnetic dipole moment, third part. Third part में पूछ रहे हैं इस Magnetic dipole moment का magnitude. This is equal to half E V R. Simply इस फॉर्मूले से निकल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। Half into E is charge on electron 1.6 into ten to the power minus nineteen, V is velocity 0.5 into ten to the power seven, R is radius 0.1। Multiply करके आंसर निकाल लो, करो बच्चों मल्टीप्लाई, ये आपका आएगा 0.04 into ten to the power minus twelve. Unit क्या होती है Magnetic dipole moment की? Ampere metre square. Unit याद रखो बच्चों, एम क्या होता है? Current multiplied by area. Current की यूनिट होती है एम्पियर, एरिया की होती है metre square. This is the unit. अब बात करते हैं डायरेक्शन की, यानी कि फोर्थ पार्ट की। भाई इलेक्ट्रॉन अगर फ्लो कर रहा है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तो करंट फ्लो करेगा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ये करंट की डायरेक्शन होगी, सही। अब हम कर्ल करेंगे अपने राइट हैंड की फिंगर्स को करंट की डायरेक्शन में ऐसे, और थंब पॉइंट करेगा Magnetic dipole moment की डायरेक्शन में। ये कर्ल किया हमने और ये Magnetic dipole moment की डायरेक्शन हो गई, मीन्स वर्टिकली आउटवर्ड। क्या हो गई डायरेक्शन? वर्टिकली आउटवर्ड। तो ठीक है बच्चों, इस क्वेश्चन को आप नोट कर लो। इस तरीके के न्यूमेरिकल्स एमसीक्यू की फॉर्म में भी आ सकते हैं। यहाँ तो चार पार्ट थे, कोई भी एक पार्ट एमसीक्यू बन सकता है। सही है बच्चों, तो मेरे ख्याल से आ गया होगा आपको आज का लेक्चर पूरी तरीके से समझ में। तो ठीक है फिर, ऑल द बेस्ट।